फॉल कॉलव होगो आज के वीडियो बहुत ज़्यदा इंट्रेस्टिंग होने वाला है वह सिंपल सी बात है कि मैंने आज से तीनमेने पहले एक वीडियो बनाया था इसमें combined मैंने पेनल दिखाया था लगबग 3 या 4 मन्त को वो पेनल था जिसे मुझे लगबग 48,000 रुबिस का लॉस हुआ था फिर उसके बाद मैंने अपने ट्रेडिंग इस्टाल ने बहुत सारे चेंज़ेस किये अचानक से प्रॉफिट नहीं हुआ सब्सक्राइब मैं जब एक बाद सेयल नाम को अब शिख करने वालन औरhar मैं सिंपल सी बात है कि आप मैं सीधे से अपने अपने पेनियल पले के चलता हुब लोग सिंपल सी बात है यहां पर लगबग यह फर्ष्ट जून से लगा हुआ लगबग वन मंद का पेनल है अलगबग टुइंटी टॉटल प्रॉपिट हुआ सिंपल सी बात है मैं आपको बता दू कि मेरे जो दो चार्जिस इसके वज़ा से यह जो दो ट्रेट दिख रहा है आपको यहां पर लॉस हुआ था दिन था जिसके वाज़े से मुझे यहां पर लॉस हुआ था और इसमें मैंने बहुत ज्यादा ओवर ट्रेट कर दिया था लगबग से दो जार चार्जिस तो मैंने ही पर पे कर दिये थे एंड लगबग मैं आपको बता दू लगबग मेरे कितने लगबग कितना दिन लॉस हुआ बार दिन में 4 दिन लॉस हुआ है ठीक है इन बागी कि साखेश देसमोचे एट अपे यहां पर क्या हो मुझे प्रॉफिट हुए है तो आपको रिश्ट डिवार रिश्वार रिश्या बहुत ही इंपर्टन्ट हो जाता है मैं नोह बताता हूं जिनके बहुत फीर करने का बड़े points को capture करने लगबग 1-2 और या 1-3 एकसपारी का दिने तो 1-3 का भी अब हम आपे capture कर सकते हो ताकि आपको किसी दिन अगर major setback भी लग जाता है तो फिर भी आप कोहां से क्या कर सकते हो अपने profit को maintain कर सकते हो simple सी बात है तो अब मैं quickly मैं बता दू कि मुझे यहां पर total profit जो वो 30,000 रुपीज का हुआ है लगबग अभी and charges काटने के बाद अब मैं conscious strategy follow करता हूँ देखिए strategy मेरे simple सी रहता है कि मैं एक combination यूज करता हूँ फर्स होता है that is MACD, that is MACD, second Bollinger Band and the third one is RSI यह मैं तीनों के combinations को use करता हूँ ठीक है मैं इस पर एक combined video भी बना दूँगा अगर आप comment box में अच्छे से comment करते हो या फिर अगर आपको यह strategy सीखना है कि इन तीनों के combinations को कैसे use करते हैं मैंने इन तीनों के combination को use करके ही and साथ में one of the most important thing जो बहुत लोग know कर देते हैं वो है option data option chain के data को आपको read करना है आना चाहिए क्योंकि market है बहुत ही जाधा smart हो रहा है तो वहाँ पर long buildup क्या होता short buildup क्या होता है अच्छा बोग्होरी ज़रूरी है क्योंकि market और पहले जय सा नहीं रहаться लेकिन आपको एक elles को कम करने ए यह जो मेरा यहाँ बिखने यहां पे जो मेरा लास हो गया था, इस उले ड्रेड में यह दो ट्रेड में मुझे बड़े लौस उसके बाद मैं आपको ए सिखने पर दिखा और का लौस आपको बड़े रखने यहाँ पर देख लो से लेखना ठीक है एंड फर्स्त में यहां पर देख सकते हो लगबख सेवन थाद सबने बड़े बड़े प्रॉफिट से तो सिम्पल सी बात है कि आपको यहां पर यह चीज पर ध्यान रखना है कि मैं तीन चीज़ को हाईलाइट करना है सबसे पहला है कि आपको रस्पेक्ट कर सुधारे का नहीं, simple सी बात है, या तो आपको mentor ढूंड़ो, मैंने तो एक mentor ढूंड लिया, literally, उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा guide किया है, मतलब कैसे मुझे अपने over trading पर control करना है, या फिर मुझे setup को कैसे respect करना है, वो सारे जीज मैंने उन से ही सीखा है, तो आप लोग को simple सी बात है, या तो आपको अच्छा सा mentor ढूंड लो, या फिर अपने अंदर वो controlling factor ले आओ, देखिए simple सी बात, अगर आपको small account होना, अगर small account को आपको grow करना है, तो simple सी बात, आपको छोटे-छोटे steps लेने पड़ेंगे, first month मुझे कितने का profit होगा, 8K का, second month मुझे कितने का profit होगा, that is 9.5K का, and the third month मुझे इस profit होगा, तो यह आपको छोटा-छोटा भाइले profit लेने सीखना होगा, यहां पर भी क्या था ना, कि first, लगबग first 10 days, 5 days मुझे अच्छा profit होगा, लेकिन end of the month आते या फिर loss, यहां same second month मुझे वही होगा, लेकिन इस इससे start करूँगा, क्योंकि अभी फिर से, बहुत सारे major events वाले days आ रहे हैं, तो events वाले days में न, मतलब जो beginner है, मैं अपने आपको beginner मानता हूँ, बिगनर स्कूज दिन trade नहीं करना चाहिए, अभी budget आने वाला है, monetary policies आने वाले है, fed के meeting होने वाले है, बहुत सारे, तो इसलि आने गाले रहे हूए, बहुत सारे रहे हैं है, इसलिए अरले आने वाले है आने वाले है